हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम DNA फिंगरप्रिंटिंग टॉपिक के बारे में बात करेंगे और जानेंगे DNA फिंगरप्रिंटिंग क्या होती है। सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि DNA फिंगरप्रिंटिंग की जो क्लास है, आज का टॉपिक है, ये किसके लिए इंपॉर्टेंट है। जितने भी स्टूडेंट बायोलॉजी सब्जेक्ट से RPSC first grade biology, PGT biology, चाहे वो कोई भी पीजीटी हो, केंद्रीय विद्यालय, एनबीएस, हरियाणा पीजीटी या फिर यूपी पीजीटी या एमपी पीजीटी, कोई सी भी पीजीटी है, सेकंड ग्रेड बायोलॉजी सब्जेक्ट के लिए ये इंपॉर्टेंट है। और नॉर्मली जो DNA फिंगरप्रिंटिंग के बारे में जिज्ञासा रख-, रखते हैं कि DNA फिंगरप्रिंटिंग क्या है, तो उनके लिए भी ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। चलिए हम बात करते हैं DNA फिंगरप्रिंटिंग तकनीक क्या है। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि DNA फिंगरप्रिंटिंग होती क्या है। देखिए, अ, सबसे पहले हम बात करें DNA फिंगरप्रिंटिंग एक ऐसी तकनीक है जिससे एक व्यक्ति के डीएनए प्रोफाइल को विश्लेषित किया जाता है। यानी कि किसी भी व्यक्ति का डीएनए, डीएनए मतलब गुणसूत्र से जो गुणसूत्री भाग होता है डीएनए, उसका विश्लेषण किया जाता है। और यह तकनीक यह निर्धारित करने के लिए उपयोग की जाती है कि दो नमूने एक व्यक्ति के हैं या नहीं हैं, और इसे डीएनए प्रोफाइलिंग या जीनोम फिंगरप्रिंटिंग भी कहा जाता है। तो DNA फिंगरप्रिंटिंग यह निर्धारित करती है कि, अ, जैसे मान लीजिए कोई घटना स्थल है, वहाँ से जो भी हमें डीएनए प्राप्त होगा उसका विश्लेषण किया जाएगा। जो संदिग्ध व्यक्ति है उसका डीएनए हम, अ, विश्लेषण करके उसका मैच करते हैं। यदि मैच होता है तो वह व्यक्ति अपराधी है, यदि मैच नहीं होता है तो वह व्यक्ति अपराधी नहीं है। इसीलिए इसको हम डीएनए प्रोफाइलिंग या जीनोम फिंगरप्रिंटिंग भी कहते हैं। चलिए आगे हम बात करें कि DNA फिंगरप्रिंटिंग की खोज किसने की। DNA फिंगरप्रिंटिंग तकनीक की खोज उन्नीस सौ चौरासी में सर एलेक जेफरी द्वारा की गई थी। उन्होंने पाया कि मानव डीएनए के कुछ हिस्से ऐसे होते हैं जो हर व्यक्ति में अलग होते हैं। इन्हें मिनी सैटेलाइट कहा जाता है और इनकी लंबाई अलग-अलग होती है। तो, अ, प्रत्येक मानव में मिनी सैटेलाइट होते हैं गुणसूत्र में। जब हम गुणसूत्र का अध्ययन करेंगे तो वहाँ पर ये जानेंगे कि मिनी सैटेलाइट, अ, कहाँ पर होते हैं, और तो उन मिनी सैटेलाइट का अध्ययन करके उनकी जो लंबाई है वह प्रत्येक व्यक्ति में अलग-अलग होती है, तो उसका अध्ययन करके हम DNA फिंगरप्रिंटिंग जो है वो उसके बारे में पता लगाते हैं। देखिए, मिनी सैटेलाइट हमें अलग-अलग होते हैं तो इसका मतलब यह है कि सबकी एक विशिष्ट पहचान होती है। अगर विशिष्ट पहचान है तो मतलब उसके जैसा कोई दूसरा व्यक्ति इस दुनिया में नहीं होगा। तो किसी भी व्यक्ति के DNA फिंगरप्रिंटिंग की जब प्रोफाइलिंग तैयार की जाती है तो उन दोनों को मैच किया जाता है, संदिग्ध व्यक्ति और घटनास्थल के जो डीएनए होता है उससे। तो यदि मैच होता है तो वह व्यक्ति अपराधी, यदि मैच नहीं होता तो वह व्यक्ति अपराधी नहीं है। तो DNA फिंगरप्रिंटिंग की खोज किसने की है? उन्नीस सौ चौरासी में सर एलेक जेफरी द्वारा की गई है। और किसके आधार पर की है? मिनी सैटेलाइट के आधार पर की है। तो गुणसूत्र की जब संरचना का अध्ययन करेंगे तो उसमें ये हम जानेंगे कि मिनी सैटेलाइट क्या होता है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें DNA फिंगरप्रिंटिंग के चरण क्या होते हैं, तो देखिए सबसे पहला चरण होता है डीएनए का निष्कर्षण। सबसे पहले कोशिकाओं से डीएनए निकाला जाता है, यानी को, आ, कोई भी कोशिका है उससे हम सबसे पहले डीएनए को निकालेंगे। डीएनए कहाँ से निकलता है? गुणसूत्र से, यानी गुणसूत्र का भाग होता है डीएनए। इसके लिए आमतौर पर खून, बाल, त्वचा या अन्य जैविक नमूनों का उपयोग किया जाता है। यानी हम बालों से डीएनए को निकाल सकते हैं, कोई ब्लड की बूंद है, ड्रॉपलेट्स है, वहाँ से डीएनए निकाल सकते हैं, और जो बाल आपका त्वचा है वहाँ से डीएनए निकाल सकते हैं। तो किसी भी शरीर के किसी भी जैविक हिस्से से हम डीएनए निकाल सकते हैं किसी भी मनुष्य का। उसके बाद है डीएनए को काटना, डीएनए यानी रेस्ट्रिक्शन डाइजेशन। डीएनए को विशिष्ट एंजाइम द्वारा छोटे टुकड़ों में काटा जाता है। ये एंजाइम डीएनए को विशिष्ट अनुक्रम को पहचानते हैं और वहाँ से डीएनए को काटते हैं। तो देखिए डीएनए को विशिष्ट अनुक्रम से काटने वाला जो एंजाइम होता है वह होता है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम, और यह रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम विशेष स्थान से इसको डीएनए को काटता है। फिर तीसरा जो मेथड है वह है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में डीएनए के टुकड़ों को आकार के अनुसार अलग अलग करने के लिए जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस तकनीक का उपयोग किया जाता है। इसमें डीएनए के टुकड़ों को जेल के माध्यम से विद्युत प्रवाह के तहत चलाया जाता है। यानी इसमें देखिए जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस मेथड में क्या होता है कि जो छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं वो बाहर की तरफ प्लेट पर, और जो बड़े टुकड़े होते हैं वो अंदर की तरफ रह जाते हैं। तो विद्युत प्रवाह के माध्यम से जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस मेथड में डीएनए के टुकड़ों को क्या किया जाता है, आकार के अनुसार अलग-अलग किया जाता है। आगे हम बात करें हाइब्रिडाइज हाइब्रिडाइजेशन, चौथा चरण है हाइब्रिडाइजेशन। इसमें जेल जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस जो मेथड है उसमें अलग किए गए डीएनए टुकड़ों को नाइट्रोसेलुलोज या नायलॉन सीट पर स्थानांतरित किया जाता है और विशिष्ट रेडियोधर्मी या फ्लोरेसेंट जांच के द्वारा हाइब्रिडाइज किया जाता है। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है एग्जामिनेशंस में कि DNA फिंगरप्रिंटिंग के दौरान जो स्लाइड्स हैं डीएनए के टुकड़ों को कौन सी स्लाइड पर स्थानांतरित किया जाता है, तो नाइट्रोसेलुलोज या नायलॉन शीट की स्लाइड जो होती है उस पर स्थानांतरित किया जाता है। और सबसे अंत वाला जो चरण होता है वो होता है ऑटोरेडियोग्राफी। इस चरण में हाइब्रिडाइज शीट को एक्सरे फिल्म के साथ रखा जाता है ताकि डीएनए बैंड को देखा जा सके, और यह बैंड ही DNA फिंगरप्रिंटिंग कहलाते हैं। और इन्हीं बैंड को मिलाया जाता है, यदि बैंड सेम मिलते हैं तो व्यक्ति अपराधी है, यदि बैंड सेम नहीं मिलते तो वह व्यक्ति अपराधी नहीं है। तो अपराध स्थल की जांच, या फिर कई बार एक विवाद हम अखबारों में अक्सर ये देखते हैं कि कोई बेटा आ, किसी व्यक्ति के पिता होने का दावा करता है, तो पैतृक यानी संतति की पहचान के लिए भी DNA फिंगरप्रिंटिंग का उपयोग किया जाता है। आगे हम बात करें DNA फिंगरप्रिंटिंग का उपयोग क्या है अपराध विज्ञान में। मैं अभी भी बता रहा था फॉरेंसिक साइंस में DNA फिंगरप्रिंटिंग का उपयोग करते हैं। DNA फिंगरप्रिंटिंग का सबसे प्रमुख उपयोग अपराध विज्ञान में किया जाता है।
अपराध स्थलों से मिले जैविक नमूनों की तुलना संदिग्ध व्यक्ति से की जाती है। यदि जैविक नमूने मिलते हैं तो वह संदिग्ध व्यक्ति अपराधी है, यदि नहीं मिलते तो वह संदिग्ध व्यक्ति अपराधी नहीं है। पैतृक परीक्षण में पैटर्निटी टेस्ट में DNA फिंगरप्रिंटिंग का उपयोग पितृत्व निर्धारण में किया जाता है। यह तकनीक सुनिश्चित करने में मदद करती है कि बच्चा किसका है। मैं अभी यही चर्चा कर रहा था आपसे कि DNA फिंगरप्रिंटिंग के उपयोग से ही हम पता कर सकते हैं कि किसी भी बच्चे का असली पिता कौन है। आगे हम बात करें और कहाँ पर उपयोग करते हैं हम DNA फिंगरप्रिंटिंग का। आनुवंशिक रोगों के अध्ययन में, स्टडी ऑफ जेनेटिक डिसऑर्डर्स में या DNA फिंगरप्रिंटिंग तकनीक का उपयोग आनुवंशिक रोगों के अध्ययन में भी किया जाता है। इससे यह पता लगाया जा सकता है कि किसी व्यक्ति में कौन-कौन से जीन परिवर्तन हुए, यानी कि DNA फिंगरप्रिंटिंग जीन परिवर्तन का भी पता लगाती है। किसका पता लगाती है? जीन परिवर्तन का। प्रवासी जीवों का अध्ययन में study of migratory species DNA fingerprinting का उपयोग विभिन्न जीवों के प्रवासन पैटर्न का अध्ययन करने में भी किया जाता है, यानी कि कौन-कौन से जीव जो हैं वो प्रवासन पैटर्न उनका कैसा है, उन सभी के बारे में पता करने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं, DNA फिंगरप्रिंटिंग का उपयोग करते हैं। आगे हम बात करते हैं DNA फिंगरप्रिंटिंग की सीमाएं यानी लिमिट्स क्या है। तो DNA फिंगरप्रिंटिंग की तकनीकी सीमाएं होती हैं। DNA फिंगरप्रिंटिंग में तकनीकी यानी कोई टेक्निकल यदि फॉल्ट आ जाए, त्रुटि आ जाए, तो वह परिणाम हमें प्राप्त नहीं होगा जो हम परिणाम प्राप्त करना चाहते हैं। दूसरा है नैतिक और कानूनी मुद्दे। देखिए DNA फिंगरप्रिंटिंग के परिणामस्वरूप कई नैतिक और कानूनी विवाद उत्पन्न हो जाते हैं, विशेषकर रूप से निजी जानकारी के दुरुपयोग की संभावना को लेकर विवाद जो है वो उत्पन्न हो जाते हैं। तो इसीलिए सरकार यदि अलाउ करती है तभी DNA फिंगरप्रिंटिंग टेस्ट किया जाता है, यदि सरकार अलाउ नहीं करती है, गवर्नमेंट अथॉरिटी नहीं देती है, तो DNA फिंगरप्रिंटिंग टेस्ट नहीं किया जाता। तो इसके साथ ही दोस्तों हमने DNA फिंगरप्रिंटिंग के बारे में समझा। आशा करता हूँ कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। और जो भी स्टूडेंट बायोलॉजी सब्जेक्ट से तैयारी कर रहे हैं वो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आपको क्वेश्चन श्रृंखला और थ्योरी जो है वो बीच-बीच में मिलती रहेगी और आप अपनी तैयारी को बिना किसी पैसे खर्च किए हुए स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। और इसी के साथ मैं स्टूडेंट से कहना चाहूँगा कि अपनी तैयारी को स्ट्रॉन्ग करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और तैयारी को बेस्ट करते रहिए। जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर पहली बार आए हैं वो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार, धन्यवाद।